तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूँ सभी ठीक होंगे। दोस्तों RBSE board class ट्वेल्थ का एग्जाम कल है और मुझे लगता है आपकी सारी प्रिपरेशन हो चुकी होगी। अगर नहीं हुई है तो डोंट वरी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपने विस्टास, फ्लेमिंगो, राइटिंग हर एक का मैराथन दे रखा है। जिस चैप्टर में जिस टॉपिक में डाउट है उसको खत्म कर सकते हो। आज की जो वीडियो है वो है Paper Presentation को। देखो एक बात को समझो, कई बार आप लोगों को पेपर बहुत अच्छे से आता है, हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको पता है, हर एक फॉर्मेट आपको लर्न है, ग्रामेटिकल एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, लेकिन फिर भी देख दूसरा बच्चा आपसे ज्यादा मार्क्स ले आता है। क्यों ले आता है? आपको उससे ज्यादा नॉलेज है लेकिन फिर भी वो आपसे ज्यादा मार्क्स ले आता है, क्यों? What is the reason behind that? And there is simple logic and that is paper presentation. हो सकता है आपको आता बहुत है लेकिन आप उसे एक्सप्रेस ही नहीं कर पा रहे, आप अपने पेपर को अच्छे से प्रेजेंट ही नहीं कर पा रहे, तो ये भी बहुत ज्यादा मैटर करता है। तो आज मैं आपको Paper Presentation के बारे में बताऊंगा और बताऊंगा कि कैसे आप अपने पेपर को बहुत ही ब्यूटीफुली प्रेजेंट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, कुछ पॉइंटर्स हैं उनकी मैं बात करूंगा। सबसे पहली चीज है कि जब भी आप अपने पेपर को अटेम्प्ट करते हो तो आपको सबसे पहला काम करना है ड्रॉ मार्जिन। आपको क्या करना है? आपको मार्जिन्स को ड्रॉ करना है। मार्जिन्स को समझो क्या है, मतलब अगर आपकी शीट हॉरिजॉन्टल है तो हॉरिजॉन्टल में लेफ्ट में राइट में आपको मार्जिन्स लेने। मार्जिन लाइन जो लेनी है वो पेंसिल से लेनी है। अब भाई क्यों लेने हैं ये मार्जिन? इसके दो कारण। पहला कारण ये कि ये आप लोगों की जो वर्ड लिमिट है उसको एनलार्ज करता है। इसका मतलब कि अगर आपने लेफ्ट और राइट में मार्जिन ले रखा है तो आपकी शीट ज्यादा कहीं ना कहीं भरेगी, आपका आंसर ज्यादा लेंदी लगेगा। दूसरी चीज, अगर आप गौर करो कई बार लिखते हुए हम एक लाइन एंड कर रहे हैं अगर इस जगह, तो दूसरी वाली लाइन इस जगह एंड ना करके थोड़ा पहले या थोड़ा बाद में एंड कर रहे हो, तो एक स्टैंडर्डाइजेशन पूरे के पूरे आंसर का जो अलाइनमेंट है वो फॉलो नहीं हो पाता। तो इस मार्जिन से आपका जो आंसर है वो हर एक लाइन पे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मार्जिन पे जाके ही एंड हो रहा होगा, तो आपका पूरा आंसर एक स्टैंडर्ड तरीके से नजर आएगा। तो पहली चीज आपको ये करनी है। दूसरी चीज दोस्तों करनी है राइट हेडिंग्स। राइट हेडिंग्स का मतलब क्या हुआ कि आप लोगों को अपने हर एक क्वेश्चन की हेडिंग डालनी है। अगर आप यहाँ लेटर कर रहे हैं तो आप लिखो लेटर टू एडिटर और फिर अटेम्प्ट करो। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। लॉन्ग क्वेश्चन फ्लैमिंगो फिर अटेम्प्ट करो। लॉन्ग क्वेश्चन विस्टास फिर अटेम्प्ट करो। शॉर्ट क्वेश्चन विस्टास फिर अटेम्प्ट करो। समझ में आ गई बात? इसी तरीके से अनसीन पैसेज कर रहे हैं तो अनसीन पैसेज फिर अटेम्प्ट करो। हर एक सेक्शन की हेडिंग डालो। तो आप अगर हेडिंग्स डालोगे तो आपका पेपर जो है वो वेल प्रेजेंटेड नजर आएगा। देखो ये चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं, इस बात को ध्यान रखना। कहीं ना कहीं आपका पेपर कितना अपीलिंग दिखता है ये आपके मार्क्स को डिसाइड करता है।
तीसरी चीज दोस्तों, तीसरी चीज है हाईलाइट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आपको क्या करना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट करना है। अब हाईलाइट का मतलब ये नहीं है कि आप हाईलाइटर लेके पहुंच जाओ और वहां पे हाईलाइट करने लग जाओ। हाईलाइट आपको पेन से ही करना है। अब ऐसा भी नहीं है कि आप उसको ऊपर ऊपर बोल्ड करते जाओ, ऐसे तो टाइम वेस्ट होगा। करना क्या है, अगर आप पूरा पेपर बॉल पेन से लिखते हो ब्लू, तो आपको जेल पेन भी लेके जाना है। तो जो पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल लेटर का सब्जेक्ट हो गया, या फिर इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चन में कोई टेक्सचुअल इनपुट हो गया जो आप डाल रहे हो, जो चैप्टर का टेक्स्ट एज इट इज आपको लर्न है, क्योंकि वहाँ की पॉइंट्स में टेक्स्ट ही आता है एनसीईआरटी का, तो उस टेक्स्ट को आप जेल पेन से लिख सकते हो, तो वो अलग तरीके से ही हाईलाइट होके नजर आएगा। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट। चौथी चीज दोस्तों, डिवाइड सेक्शंस। कई सारे बच्चे सेक्शंस को डिवाइड नहीं करते, पहले वो करेंगे सी सेक्शन, फिर बी सेक्शन, फिर वापस सी सेक्शन, फिर ए, वापस सी सेक्शन। ऐसे नहीं करना। मैंने आप लोगों को बताया था पहले वो क्वेश्चंस करने हैं जो अच्छे से आते हैं। लेट से अगर आपको लेटर बहुत अच्छे से आता है, आपने वो किया, तो फिर आपको Writing Skills के बाकी पार्ट के लिए वहां जगह छोड़ देनी है और फिर लिटरेचर पे जाना। ऐसा नहीं करना कि बार बार आप रिपीट करते रहो एक सेक्शन को, क्योंकि तीनों चारों सेक्शंस अलग अलग ही सेपरेटली डिवाइड होंगे, तो ध्यान रखना। अगली चीज है दोस्तों, अवॉइड कटिंग। आप लोगों को कटिंग नहीं करनी है। कई सारे बच्चे कटिंग करते हैं तो कैसे करते हैं, जैसे एक वर्ड लिखा तो इसको ऐसे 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 कटिंग करते रहेंगे, ऐसे नहीं करना। आपको क्या करना है, आपको एक सिंगल लाइन से, आपको क्या करना है, एक सिंगल लाइन से कटिंग करनी है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे सिंगल लाइन से आपको कटिंग करनी है। आप लोगों को कटिंग ऐसे बिल्कुल भी नहीं करनी है बच्चों की आप भुचड़ मुचड़ करे जा रहे हो, इससे आपका पेपर नीट एंड क्लीन नजर नहीं आता, जो बहुत ज्यादा जरूरी है एक बहुत ही वेल प्रेजेंटेड पेपर के लिए, ठीक है। और लास्ट चीज है बच्चों, रिवाइज पेपर। कई बार क्या होता है, हम लोग पेपर तो कर देते हैं लेकिन एट द एंड हमारे कुछ क्वेश्चन छूट जाते हैं। तो रिवाइजिंग में दो चीजें आपको करनी है। पहले तो you will have to ensure कि यार क्या मैंने सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो question paper to answer sheet check कर करके आपको सारा देखना है। उसके बाद आपको एक बार आंसर्स को रीड करके देखना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब हम पेपर को अटेम्प्ट कर रहे होते हैं तो बीच में जो हम लिखना चाहते हैं वो मिस हो जाता है लिखते लिखते। ऐसा कई बार मेरे साथ भी हो जाता है। तो आप अगर उसे रीड करोगे तो आपको पक्का कुछ ऐसे फिलर्स वहां पे मिलेंगे जहां पे आपको कुछ वर्ड फिल करने का रह गया होगा, तो आप उनको वहां कंप्लीट कर सकते हो ताकि वो और सेंसेबल नजर आए। आई होप दोस्तों ये सारी की सारी टिप्स आप लोगों को अच्छी लगी होंगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। और all the best for your exam. अगर किसी भी प्रकार का एक परसेंट भी डाउट आता है तो तुम अपने सुमित सर को कांटेक्ट कर सकते हो। नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने दे रखा है, वहां बाकायदा मैसेज कर सकते हो। और कल मैं पेपर को सॉल्व भी कराऊंगा, तो मेक श्योर जैसे ही पेपर दे के आओ तो मेरे यूट्यूब चैनल पे आ जाना और पेपर की सॉल्विंग वीडियो भी मैं आप लोगों को लेके मिलते हैं अपने अगले सेशन में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much for being here, lots of love and support. जय हिंद, जय भारत।